हेलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि कैसे आप घर पर ही अपना mixer grinder का ब्लेड तेस कर सकते हैं फ्रेंड्स कई सालों तक लगातार mixer grinder को यूज़ करने के वज़े से इसके जो blades हैं उनकी धार कमजोर हो जाती है अगर हम इसमें बहुत जादा गरम मसाले वगेरा पीशते हैं तो उससे भी इसकी धार पर असर पड़ता है इस वज़े से हम अच्छी तरह से चीजे पीश नहीं पाते हैं और बार बार अगर ब्लेड चेंज करें तो वो भी सही नहीं होता है तो इसकी धार को तेज करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ काला नमक अगर आपके पास खड़ा काला नमक है यानि कि जो टुकडे आते हैं काले नमक के तो और भी अच्छा है मेरे पास ये क्रिस्टल फॉर्म में है तो इसे हमें मिक्सर में लेना है और अच्छे से इसे एक मिनट के लिए इसे ग्राइंड करना है आप देख सकते हैं मेरा जो नमक है बिल्कुल पिस्ट चुका है ऐसा करने से फ्रेंस मिक्सी का जो ब्लेड है उसकी धार बिल्कुल नए जैसी हो जाएगी और ये हमें सिरफ एक ही मिनट तक इसे पीसना है इसके दो फायदे होंगे एक तो धार तेज हो जाएगी दूसरा आप घर पर ही काला नमक पीस कर तयार कर सकते हैं फ्रेंस ये बहुत ही इजी ट्रिक है आप जरूर यूज कीजेगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलेगा मेरे चैनल प्री डियाइवे को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा थेंक यू फ्रेंस